नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। पटना में एक बार फिर से Mob Lynching की घटना सामने आई है। दरअसल ये पूरा मामला तब शुरू हुआ जब एक विक्षिप्त व्यक्ति को लोग बच्चा चोर समझकर उसकी धुनाई करने लगे। पुलिस ने जब उनको छुड़ाने की कोशिश की तो भीड़ पुलिस से भी उलझ गई और हालात ऐसे बने कि पुलिस जिप्सी को तोड़ फोड़ दिया गया। आप तस्वीरों में देखिए किस तरह से भीड़ उतारू है कि जल्द से जल्द कैसे युवक को पुलिस के कब्जे से छुड़ाया जाए और उसकी और ज़्यादा धुनाई की जाए। दरअसल हुआ कुछ ऐसा कि परसा थाना इलाके में सुबह सुबह उस विक्षिप्त व्यक्ति को देखा गया और उसे कुछ युवकों ने पकड़ लिया और इस बारे में उस पर आरोप लगाया गया कि वो बच्चा चोर है, जिसके बाद भीड़ इकट्ठा होने लगी। ग्रामीणों ने उसकी जम करके पिटाई कर दी और तब तक पीटते रहे जब तक वो बदहवास नहीं हो गया। इस बीच पुलिस को सूचना मिली और पुलिस भी मौके पर पहुंची। युवक को छुड़ाया उस भीड़ से और जैसे ही पुलिस जिप्सी में बिठाया उसके बाद लोग और ज़्यादा उग्र हो गए। इस घटना में पुलिसकर्मियों के भी जख्मी होने की बातें सामने आ रही है। युवक को Public से बचाने के लिए पुलिस लगातार जद्दोजहद करती रही और लगातार उनसे भिड़ती रही। इसमें पुलिसकर्मियों के जख्मी होने की बात सामने आ रही है। इसके साथ ही साथ पुलिस गाड़ी में भी तोड़-फोड़ की गई है। अब इस मामले में पुलिस की तरफ से कार्रवाई की बात भी सामने आ रही है। जो परसा थानेदार है वो कह रहे हैं कि जो वीडियो फुटेज है उसके आधार पर आगे की कार्रवाई होगी। लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया जा रहा है और अज्ञात लोगों के खिलाफ जो भीड़ में शामिल थे, जो भीड़ में शामिल होने के बाद उग्र हो गए थे और लगातार हमला कर रहे थे, उनके ऊपर पुलिस कार्रवाई करने वाली है। जो वीडियो फुटेज आया है सामने उसको लेकर के आधार बनाया जा रहा है और अब कार्रवाई होगी। इसके साथ ही साथ लोगों से पूछताछ भी की जा रही है और उस पूछताछ के बिना पर आगे का एक्शन पुलिस लेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि भीड़ तंत्र इतना हावी हो चुका है कि बिहार में कई जिलों से इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही है। चोरी के आरोप में, बच्चा चोरी के आरोप में पिछले दिनों आपको आपको याद होगा पिछले दिनों पटना में एक महिला की पिटाई की गई थी और उस पिटाई के बाद उसे आ, कमरे में बंधक बनाकर रख लिया गया था। बाद में पुलिस ने उसे वहां से रेस्क्यू किया था। लेकिन अगर पुलिस सही वक्त पर नहीं पहुंचती, जैसा कि आज पटना के परसा थाना पुलिस सही वक्त पर मौके पर पहुंची और युवक को लोगों के बीच से बचा लिया, लेकिन अगर थोड़ी देर हो जाती तो जाहिर सी बात है कि हो सकता था कि उसकी जान चली जाती, क्योंकि उसको बहुत ही बुरी तरह से पीटा गया है। पूरा गांव मिलकर के उसको पीट रहा था और जब पुलिस उसे बचाने गई तो लोगों के दिल में पुलिस का भी डर नहीं रहा और पुलिस पर भी लोग टूट पड़े, गाड़ी में तोड़फोड़ की गई और पुलिस के कब्जे से उस युवक को छुड़ाने की कोशिश की जा रही थी। आप live city साथ बने रहिए। इस मामले में और भी क्या कुछ अपडेट आते हैं हम आपको वो भी देंगे। फिलहाल हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।